नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 25 साल और 7 मन्थ है, इसके पहले भी जो पाम था, सेम एज का ही था, आज कोई कोई इंसिडेंस है कि दोनों पाम सेम एज का, अब इनों ने करोडो रुपे का इस एज तक में भी करोडो रुपे का नुकसान उठा लिया है, व्यापार करते करते और उसका कारण है, धन रेखा, और एक कारण है, ये दो कारण जब मिक्स हो गए, तो इनको जीवन में कष्ट का सामना करना पड़ा, हाँ, ओवरल देखा जाए, ये पाम अच्छा है, आगे बहुत कम कष्ट है इनके जीवन में, बहुत अच्छी लाइफ जीएंगे, उसम में भी कोई किन्तु परंतु नहीं है, पर जो खराब फेस था, ये भूल भी जाएंगे, इतना अच्छा समय भी आएगा, अब फिलाल, मैं ये जो बोल रहा हूँ, इनको ट्रस्ट नहीं बैठेगा, पर समय समय का काम करेगा, और वो क्यों इनको जिलना पड़ा, ये यंग व्यक्ति है, ये सारे प्रोसीजर से, जैसे जैसे मैं फोटोग्राफ ले रहा था, इन सारे प्रोसीजरों से ये टच में थे, क्योंकि मेरे लिए भी आशरे का सब्जेक्ट था, कि व्यक्ति ये उम्र में इतना करोडों का नुक्सान कैसे कर सकता है, तो इक एक करके सामने चीज़े आई, और मैं उन चीजों को सॉल कर पाया, अब यहां पर देखे, तो ये पाम पूरा रेक्टेंगल और स्क्वेरिस दोनों है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं, ऐसे रेक्टेंगल पाम वाले, और जब चोड़ा ही होती है, तो महंती भी होते हैं, एक माइनस पॉइंट जरूर है इस हाथ में, जो जीवन भर रहेगा, यह जो दो उंगलिया उपर की तरफ चलती है, उपर, तो ऐसे लोग जो समय पर नेड़े लेना होता है, वो ले नहीं पाते हैं, और उसके बाद पस्तावा होता है, मैंने यह कारे किया होता त यह जीवन भर का प्रॉब्लम है, इसका कोई उपाय भी नहीं, फर्स्ट फैलेंज नुकीला है, तो कारे के ब्रती अच्छी खासी जीत होगी, सेकेंड फैलेंज भी अच्छा है, लोजिक के साथ, तथ्यों के साथ, अपनी बात रख पाएंगे, और यहाँ पर देखी, एक कोन भी बन रहा है, यह इस तरह का कोन जब बनता है, तो ऐसे लोग बहुत स्पीडी होते हैं, जैसे आपको मैं एक उधारन दूँ, कि बच्चे लोग जो क्रिकेट खिलते हैं, और जिनके हाथों में तुरन बॉल आ जाता है, चपलता, जिसे कहते हैं ना चपलता, वो यह क कोन बताता है, और अंगुठा भी व्यस्तित है, कभी-कभी बहुत स्ट्रॉंग एटिटूट लेंगे, और कभी-कभी कॉंप्रोमाइस करेंगे, उंगलिया छोटी है, तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या जादा रहेगी, और फास्ट नीणे लेंगे, लगबग दोनों उंगलिया सेमी है, और ये उंगली बैंड हो रही है, तो धार्मिक भावना आगे चलकर, काफी बड़ी मात्रा में रहेगी इनके जीवन में, और ये छोटी उंगली भी फर्स फैलाइन तक पहुंच लिए, तो व्यक्ति, डॉक्मेंटेशन, फाइलिंग, चीजों को समभाल कर रखना है, याद चक्ति, मनी मेनेजमेंट और अकाउन, ये सारी वस्तु में व्यक्ति कमजोर होता है, यहाँ पर मैंने जब इस तरह की छोटी उम्रों में व्यक्ति अगर काम करता है, तो यहाँ पर ये शेर सट्टे की लाइन भी है, तो शेर सट्टे में भी इनका दिमाख लगा रहेगा, अब चलते हैं इनके, इंक लगेवे पाम पर, और इस हाथ में फॉरें सेटलमेंट भी हंडेट परसेंट है, वो भी मैं आऊँगा उस पर भी, यहाँ पर देखिए एपेक सैंड बनी है, यह जब सैंड बनती है तो व्यक्ति बिजनेस माइंटेड होता है, कंटीन्यू चलने वाली लाइन है, यह व्यक्ति को वानी अच्छी देती है, बिजनेस माइंट देती है, और यहाँ पर उभारो, यक्ति नाम के प्रती ज़्यादा जागरुक होता है, छोटा भी काम करें तो उसे लगता है कि मेरा नाम होना चाहिए, पर इनको नाम भी होगा, क्योंकि फेम भी मिलेगी, फेम वाली साइन भी काफी उत्तम है, तो जीवन में फेम भी अच्छी गासी प्राप्त होगी, यहाँ पर देखे यह square sign यह वेक्ति को multi city का काम भी करवायगी और यहाँ पर देखे तो यह sign और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह यह लोग रहते जिवन में आस-पास के लोगों को लगता है इनके जिवन में बल्ले-बल्ले multiple property की sign भी है तो जीवन में multiple property अभी create करेंगे अब इनकी sign हो की और चलते पहले छोटी sign हो से शुरुवत करते एक यहाँ पर sign बनी हुई है एक यहाँ पर भी है दो और यहाँ पर लगबग तीन से चाल sign है एक यह रही एक यहाँ पर है दो और यह तीन और एक sign यहाँ पर भी है और एक यहाँ पर भी है तो इतनी सारी sign और यहाँ पर और देखता हूँ मैं कहीं है तो इतनी सारी sign है पर बहुत बड़ी sign है नहीं है यह एक यह एक दो तीन चार पाच इतनी sign है इनके जीवन में है पर बहुत बड़ी sign है तो नहीं है पर है sign है जरूर है तो जीवन तो सम्रुद्धी वाला रहेगा शनी परवत एक दम फ्लैट है तो आलस क्या होता पता ही नहीं होता एक्टिवी रहते है ऐसे लोग और यहाँ पर देखे अगर यह क्रॉस बनता होगा तो पिता की और से मत्बेद पिता से दूर रहना या पिता का साय छोटी उम्र में जाना तीन मैंसे कोई ने कोई एक माइनस पॉइंट मिलता है और पिता से मत्बेद तो रहते ही है और जीवन में बार बार बाधाय आना थोड़े सा आगे बढ़े तो पैर खिशने वाले लोग मिल जाते मैं इसका उपाय दे दूँगा अगर ये क्रोस रहा तो बहुत बार हमें देखने में भी गलती होती है एक लाइन जुपिटर के और जा रही है तो ये चार बेनिफिट दिलाती है पॉलिटिकल लाप, सरकारी लाप ससुराल पैसे वाला, सादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है और जो भी कारे काते हैं बड़े सरका करते है तो कई लगों को चारो लाप राप्त होते हैं किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाप राप्त होता है जुपिटर माउंट अच्छा है तो पारिवारिक और सांसा रिक्सुप जीवन में अच्छा मिलता है पर इसमें भी एक किंदू परन्तु है मैं उस पर भी आऊंगा जीवन रिका पर आऊंगा तब और यह मल्टिपल इंकम की लाइन है व्यक्ति को म्लृटिपल इंकम दिलाती है रमिष्टि एस्टर एस्टरेके मिष्ट्री साइंस में द्यान जाता है सेवाब भावी और धर्मिक यह चार वस्तूएं व्यक्ति को मिलती है और जुपिटर माउंट अच्छा होने से स्टेटस भी व्यक्ति को अच्छा मिलता है और खाने के शौकीन भी होते यह लोगोर कि औहारी मंगल भी व्यस्तित है तो साद्ह कुछ्जा व्यस्ति रहेगी ज्यद्ल हची निया और बहुत ज़्यादा कराब भी यह अच्छी रहेगी बारी मंगल उससे भी जादा अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे, एनरजी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफोटेबल फिल करेगा और संकट के समय वेक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है अब इनका विदेश जाना क्यों फिक्स हो सकता है यानि विदेश योग क्यों है यह देखिए यह पूरी जीवन रेकार चंद्रपरवत पर जा रही है यहां पर एक छोटा सा ट्राइ करी है और यहां से एक और साखा इस तरफ जा रही है तो ऐसे लोगों का विदेशा गमन फिक्स रहता ही है यह लोग विदेश में सैटल होई जाते हैं हाँ चंद्रपरवत तो मैं यह नहीं कहूंगा कि बहुत ज्यादा अच्छा है मध्यम टैक का है तो मध्यम गुड रहेगे और ना मनी टैंगल पूरा है पर फिशायन वालों को न भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता शुक्रपरवत अच्छा है तो कपड़े अच्छे पेनना अच्छी तेरह रहना यह सारे लक्षन इनमें पाए जाएंगे रिद्रे रिखा भी देखे कितनी उत्तम है पूरी जुपिटर से टेच कर रही है और एकदम सिंपल वे में चल रहे है यानि जीवन का आनन भी उठा पाएंगे बरोसे लाइक भी इंसान होंगे किसी के सो हाँ इनको प्यार का प्रदर्शन करने नहीं आता यह एक माइनस पॉइंट रहता है शो नहीं कर पाते हैं मन में जरूर प्यार रहता है दिखावा नहीं कर पाते है तुछ देर एखा काफी उत्तम है तो जीवन का जीवन भर आनंद उठा पाएंगे बिना जंजटो वाला जीवन जीएंगे माइन लाइन देखे तो अत्ती महत्वकांशी व्यक्ति के जीवन में रहती है वैसी माइन लाइन है और धीरे धीरे यह धार्मिक बनते जाएंगे जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी जुपिटर से स्टार्ट होती है तो महत्वकांशा शो करती है और थोड़ किसी नीचे जाती है तो इमेजिनेशन पावर बढ़ता है सपने आने धीरे धीरे जैसे जैसे उम्र बढ़े की बढ़ते जाएंगे बाहर वालों के लिए उत्ता होंगे घर में किसी व्यक्ति को थोड़ा सा जादा बोल-बोल करेंगे क्योंकि बहुत जादा जुक नहीं रही है अब यहां पर देखे तो यह एक लाइन यहां पर टच हो रही है पर यह लाइन में जीवन रेखा न होने के कारण मैं इसको जज्जमेंट देने में आक्षम हो पर यह जो लाइन है यह 100% इनके जीवन में साधी कराएगी साधियों की और यहां से दीरे दीरे इनका जीवन उत्तम होना चालू होगा और यहां पर एक कट यह छोटी सी रुकावट 29 में देगी अब इतना अच्छा जुपिटर वाउंट है सब कुछ है पर यहां एक और बड़ी रिलेशन लाइन है यह एज ओफ 34 के आसपास है तो यहां पर साधी होगी और यहां पर भी कोई न कोई रिलेशन आएगा इनके जीवन में यहां पर केवल पर यह साधी की लाइन ही समझो इसको रिलेशन लाइन कोई मतलब नहीं है क्योंकि यह कम्प्लिट टच कर रही है और यहां पर यह भी कट टच कर रही है तो दो है तो कोई ने कोई benefit मिलेगी 44 में एक छोटी सी राउ रेखा काट रही है 45 में यात्रा रेखा है 46 में यात्रा रेखा है और 47 में एक छोटी सी राउ रेखा है उसके बाद इनके पूरे जीवन में कोई राउ रेखा केवल ये एक राउ रेखा है बस 47 वाली, उसके अलावा कोई राव रेखा ही अब हिनों ने जीवन में कश्ट क्यों उठाया तो यह देखिए यह जीवन रेखा चली और यहां से दूसरी जीवन रेखा चलू गी इस बीच में कुछ भी नहीं है कोई जीवन रेखा ही नहीं है तो मैंने कई वीडियो में आप लोगों को कहा है कि जीवन संगर्स वाला रहता है पर ये कोई करोडों का आर्थिक नुकसान नहीं देती पर संगर्स तो जीवन में रहता ही है और यहां से इनका संगर्स जाते हुए दिखेगा साधी के बाद 27 से इनका जीवन में संगर्ष पुरा होते हुए दिखेगा अच्छा खासा लंबा पिरियड लगबग 10 साल से 12 साल का पिरियड ये पूरा संगर्ष वाला था क्योंकि जीवन रेखा यह नहीं थी तो यह संगर्ष तो यहां पर शो हो गया यहां से जीवन रेखा सुरुवात हो रही है तो धीरे धीरे जीवन सेटल होना चालो हो जाएगा और 29 से एकदम सेटल होना चालो हो जाएगा 27 से सुरुवात होगी 29 से एकदम complete क्योंकि यहां से फिर strong जीवन रेखा दिख रही है और जैसे जैसे उम्रह आगे बढ़ेगी यह जीवन रेखा स्ट्रॉंग बन रही है यहाँ पर देखे यह कंडिशन अब यह तो एक एक माइनस पॉइंट था पर यह करोडों का नुक्सान नहीं देता अब इनके नुक्सान क्यों हुआ इनको उस पर जाते उस संगर्ष को मत भूलना साथ में यह देखिए यहां से इनकी जीवन रेखा बिगणने चालू हुई यह 27 का पिरियड यह जो कट है यह साधी का खर्चा आएगा इनको और यह अभी चल रहे है यहां पर इस जगह पर चल रहे है और उसके पहले का यह पूरा पिरियड यह 16 साल से लेकर अगर यहां पर भी गिने और यह बहुत ज़्यादा खराब देखो आप इस पिरियड से पूरी खराब है पूरी मवाद की तरह जैसे फैल गई हो फोरी होती हो उसके आसपास में कैसा मवाद जमता है वैसी धन्रेखा पूरी फैल चुकी है और यह कारण है इनके आर्थिक कष्ट का जो करोडों का नुक्सान इन्होंने जो भी पैसा डाला होगा कोई टरनोवर करी नहीं पाये होंगे क्योंकि इस तरह की धन्रेखा मैं व्यक्ति कुछ भी नहीं कर पाता कि इवल डालता पैसा एक नुक्सान को भरने के लिए दूसरा पैसा डाला वह भी नुक्सान फिर दूसरा और नुक्सान फिर और नुक्सान इस तरह से यह कंडिशन होती है जब इस तरह की धन्रेखा होती है पर जीवन हमेशा कष्पून नहीं रहता एक फेस आता है व्यक्ति को वह उसको तकलि पर इस फोटोग्राफ में भी देखिए, यहां से तो यहां तक तो 25 तक तो यूज लेवल का प्रोब्लम और उसमें भी 22, 23 तक तो बहुत ज़्यादा कश्पुन रहा होगा, उसके बाद एक काथ साल बीच में अच्छा भी मिला होगा इनको, और उसके बाद फिर वापस यह हुआ, फिर यह कटाया, यह इनका साधी का खर्चा, और यहां से धीरे धीरे धनरे का अच्छी होते हुए, इस पॉइंट से काफी अच्छी हो रही है, यानि 31 से यह काफी सुन्दर बन रही है, और उसके बाद यहां पर एक का डेड़ साल थोड़ा सा कम जो रहेगा, यह वैसा नुकसान नहीं होगा, पर ग्रोथ थोड़ी सी कम रहेगी, 31 से 35 तक उत्तम ग्रोथ, फिर एक डेड़ साल थोड़ी सी ग्रोथ कम रहेगी, फिर वापस ग्रोथ मिलनी चालू होगी, और यह कट आएगा, यह इनको आर्थिक नुकसान देगा 38 में, फिर यह एक दो साल थोड़ी सी ग्रोथ कम रहेगी, पर इतनी कंडिशन कराब नहीं होगी, यहाँ पर जैसी हुई वैसी नहीं, थोड़ी सी ग्रोथ यहाँ पर कम होगी, यह एज होगी, लगबग 40 से लेकर 42 तक, उसके बाद कोई प्रॉबलम नहीं, अप्टू एंड तक, और यह है यह रेख है, यह देखें, यहाँ पर भी कोई ऐसा कष्ट पून नहीं है, केवली यह दो साल थोड़े से, और एक दो साल यहाँ पर कष्ट पून रहेगा, बाकि एंड तब फिर धंद्रे का चली रही है, और यह भी पिरियड इतना खराब नहीं है, जितना यहाँ पर यह फेस कर यानि धन रेखा, खराब, साथ में जीवन रेखा, पात ही नहीं था, तो व्यक्ति बीना पात के कैसे जीएगा, वो आप समझ रो, संगर्स रहता है, और साथ में धन रेखा खाब, तो गरीबी में आटा गिला, तो 27 तक यह नॉर्मल जीवन जीए, 27 के बाद, साधी के और 31 आते आते तो यह चरम पर पहुच जाएंगे, 27 के बाद नुकसान नहीं करने वाले, थोड़ी सी ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी इनको, तो आसा रखता हूं, इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने क के लिए बहुत बहुत धने वाले